हाट अटाइक में पेन होती है बैठे बैठे पेन होती है अच्छा एंजाइना में कब होता है चलने से पेन होता है रुकने से पेन ठीक हो जाती जब 70-80 ब्लॉकेज हो 70 एक आदमी बोलता है मुझे दौड़ने में दिक्कत है तो कितनी ब्लॉकेज बोलू more than 70 एक बोलता है लॉकेज हो ट्रीडे होता है अर्फ हो जाता है कर अब ही ऑगी हो गया हाट इटाइक पहले मिला पाइंच मेंट बाद म्युक्त में हो गया हुट अब कैसे हो जाता है आपको जांद है अब देखें आप अच्छा एक आदवी हाट का पेशन्न है उसकी इतनी ब्लॉकेज अ इसको हाट आटक करना 100 ब्लॉकार ले जाना है, कितने साल बाक़ी अभी उसको, 10 साल बाकी है, पता चला 10 मिनिट बाद हाट आटक हो गया, एक आदमी तो हाट का पेशेट ही नहीं, उसकी ब्लॉकेश साथ है, 60% blockage है, वो heart का patient भी दोर सकता है, अच्छा उसको कितने सा लगेगा भी heart attack करने, 60 है, 100 जाना है, 40% बाकी है, 20 years बाकी है अभी, पता चला 20 minutes बाद heart attack हो गई, कैसे हो जाएगा heart attack, आपको यहाद एक परदा, आपने बताया था, आपने blockage के पर एक membrane होता है, वो membrane, burst कर जाता है, this is what a heart attack is, देखे, आपको समझ आता है कि नहीं, यह 20% blockage है, दिख रहे हैं, membrane blockage के उपर, यह 40% blockage है, membrane यहाँ पर है अभी, यह 60%, 70% blockage है, membrane अभी भी है, और membrane stretch कर रहा है कि नहीं कर रहा है, करते करते हैं, क्या होगा membrane, burst कर जाएगा, membrane will rupture, membrane will snap, membrane will burst, और जैसे membrane burst करेगा, क् यहाँ से chemical यहाँ आएगी, और यहाँ पर खून जा रहा है, इस खून में क्या होगा, chemical मिलेगा, और chemical मिलते ही blockage हो जाएगा 100%, this is called heart attack, 100% blockage, किते देर में बना, पांच मिनिट में, जीरो से 80 आने लगा था, 40 साल, और 80 से 100 आने में, 5 मिनिट, 2 मिनिट, अब एक बार बदा नोट के गड़ी में रवर्बेंड लगा है, मैं हर दिन उसमें नोट घुसाए जा रहा हूँ, और जब रवर्बेंड टाइट हो गई, तो आपको मैंने पूछा, क्या करूं कि रवर्बेंड ना फट जाए, तो आप क्या जवाब देंगे, इस नोट घुसाओ मत, आप ये स्टेप और आगे जाता हूँ कि कुछ नोट निकाल लो, कि रवर्बेंड डीला हो जाए, अब फटने का क्या चांस है, एक दम नहीं है, यही बात मैं हाट के पेशिन को समझाता हूँ, मैं बो तो देखो, अभी जहां तक चले गए चले गए, अब आप ब्लॉकेज को बढ अब कब फटेगा नहीं मालूम पर, एक बात पका मालूम है कि आज से नोट घुसाना बंद कर दिया तो फटने के चांस कम हो जाएगा, और कुछ नोट निकालना चालो कर दिया तो, आपको क्या लगता है, लॉजिकल बात हो रही है कि नहीं, वो जो कारण है ब्लॉकेज को उसको अटाओ, और बॉडी में सप्लाई फट का बंद करो, अब हार्ट अटेक का चांस से इस अल्मोस्ट, निल, अल्मोस्ट, निल, और यही बात में हाट के पेशेंट को समझाता हूँ, आपको क्या लगता है, सही हुआ कि नहीं हुआ, कॉमन सेंस के बात यहीं बोलता है कि नहीं, ब्लॉकेज का कारण को हटाओ, और खतम करो बात, तो यह है हाट अटाइक रोकने का उपाई, मैंने देखा है, बहुत सारे पेशेंट यह करते नहीं है, वो खाना पीना गलत खाते रहते हैं, दवाई यहां खाते हैं, कार्डियोलोगिस को पूछ भी लेते हैं, क बखत आप, अचा काडियोलोजी भी बड़ा खूस रहता है, बोलता है मेरा मोबाईल नंबर रखना, जब भी हाट अटाइक हो मुझे, इन्फॉर्म करना, और मैं आपको बताऊंगा कहां पहुंचना है, और मैं भी महीं पहुंचूँगा, फिर आपको बचाने की पूरी क कुछ हो रहा है, एन्यवे, आई डोंट वांट आट, अचा एक बाद बताईए, यह जो पेशेंट है, जिसका ब्लॉकेज बढ़ रहा है, यह सब जानता भी नहीं है क्यों ब्लॉकेज बढ़ रहा है, काडियोलोजीस्ट के पास जाए तो उसको बता दिना चाए कि नहीं कि अचा इतनी कॉमन सी बात है, ब्लॉकेज का कारण को रोको, वो इसको नहीं बता के बाइपास एंजियोप्लास्टिक यह बोल रहे हैं, अपको क्या लगता है? आगे पहले कॉमन बात बताओ, फिर तो बाइपास एंजियोप्लास्टिक बात करते हैं, वो लोग चाहते नही हैं, यह सब ज्यादा, वो बोलते हैं हमारी बाइपास की काम अच्छी, अच्छा वो लोग कैसे ले जाते होंगे आपको उस तरफ, मैं आपको समझाना चाहता हूँ, कैसे यह सिस्टम बन गया, कि वो बाइपास एंजियोप्लास्टिक के तरफ चले जाते हैं, मैं आपको स जलने में स्पीड लेते ही दरद हो रहा है, जब वो दादर चड़ता है, सीड़ियां चड़ता है उसको दरद होता है, तो कितनी ब्लॉके जो गई? 80, अच्छा वो बताएगा क्या किसी को, सोचता है, कि अभी तो मैंने फील किया है, अगर घर में जा के बता दूंगा, घर जा जाने दो, जब दादर चड़ना होता है, तो धीरे से चड़ता है, समान उठाना होता है, नहीं उठाता है, पर धीरे धीरे पता चल जाता है, एक दिन वाइप बोलता है, आप स्पीड में चलिये, पेशन बोलता है, मेरे से स्पीड नहीं चला जाता है, तो क्यों? बोल लोकल काडियोलोजिस्ट को जाके बता दिया कि डॉक्र साब जब मैं स्पीड लेता हूं तो यहां पे छाती में दरद हो जाता है फिर रुकता हूं ठीक हो जाता है अच्छा उनको कुछ आइडिया लग जाएगा वो एसीजी करके देखते हैं उसमें कुछ नहीं आता है डीक हैँ अब करणोग क्रेजिश को बिलते हैं ऑपको हाड की बिमारी हो गयी है पेशिंग घबडा जाता है अब कलो क्या करूं क्या करूं है करो घृक करो अ housing का नाम लिखके देखा उसमें चले जाना और उहां पर जाकर एंजियोग राफिय उससे पता चलेगा ब्लौके ना मेरा उनको बता दिना मैंने ही आपको वह पे बेजा है अच्छा इसका भी कुछ पाइदा है ना अच्छा अच्छा अब आप कहां चले गए नेक्स जे पेशेंट पहुंच गया हाट के हांस्पिटल में कार्डियॉलोजिस्स गता दिया कि मैं स्पीड लेता हूं मेंको चाती में दर्cious कार्डियॉलोजिस्स को समझ आ गया क्या उनको बहुत अच्छे से समझ आ गया यह नया है पेशिंट आ चुका है अच्या या बरसे नहीं इसा वह क्या बोलते वोलते मेरे को डौत है यह लोगोंग किया हौं और ये बड़ा डाप्टर ऐन चैक etrहाना मेरे को डॉट है और इस किया अरे मैं कभी कोईन गलत काम क्या ही नहीं सिगरेट तो बहुत लोग पीते, मैं भी पीता हूँ और चर्वी उर्वी तो बहुत लोग खाते, मैं तो थोड़ी बहुत ही खाता हूँ तो पेशेंट क्या सोचता है कि कुछ निकलेगा तो नहीं, डॉक्टर ठीक ही बोल रहा है, कुछ मिले गई नहीं हैне, पेशेंट बोलता है कोई उपाई है, पता चल जाएma ब्लॉकर इज कितना है काडियोर्वी बोलते हैं लिए यजिव कर लेते हैं, आपको देख लेते हैं एड पेशेंट मान जाएगा नहीं मान जाएगा पेशिंट बोलता है सब कोई भी टेस्टों में तयार हूँ आप बोलो क्या क्या कराना है बोलते हैं आपको एडमीट करके आपके अंदर एक तार गुसाएंगे और उसमें जान भी जाने की चांस है अचा पेशिंट फिर भी नहीं चाहता है बिनातार गुसाए कुछ कर लीजे ना पता करना है ना ब्लाकिज कर लीजे आप तो कुछ blockage मिलेगा और plan क्या बनाता है कि घर जाके कल से सारा खाना पीना बदल दूगा, walking चालू कर दूगा, exercise चालू कर दूगा, एक्दम plan करके angiography में जाता है कि कल खाली report लेके घर जाना है, अच्छा report में कुछ angiography होने के लाद report में कुछ मिलेगा या नहीं मिलेगा, report report में, angiography में किपनी blockage मिलेगी, 70, 80 है, 90, अच्छा जब 80 blockage मिल जाया, cardiology suddenly बदल जाता है, वो बोलते है, you are very lucky, patient बोलते है, lucky मतलब कुछ भी नहीं मिला आपको, बोला lucky इसलिए कि आप ठीक time में यहां तक पहुच गए, थोड़ा सा late आते हैं, तो कुछ भी हो सकता था, patient बोलते है, इसका मतलब कुछ serious बात है, बोला आप बचे कैसे में को समझ नहीं आ रहा है, you are very lucky, अभी तक बच गए आप, अब आपका बचने का chance, बहुत कम है, patient बोलते है, पर हुआ क्या है, 80% अलड़ी, finished, बस थोड़ा साही है, you are carrying an atom bomb, अच्छा, patient बोलते है, sir, एक काम क उसको तो यह भी नहीं वालों, 70 है, 80 है, या 90 है, क्यों ऐसा बोला जा रहा है, to create a fear, और fear से क्या होगा, फिर operation के लिए, immediately, बहुत सारे लोगों को इता बोलने का ज़रूती नहीं हो, तो immediate तैयार ही हो जाता है, heart का सुनते है, उसके मन में ऐसा ही डर रहता है, उसको जारा तो आप एक काम करिए, मेरे को आप डिस्चार्ज कर जीजे, मैं घर जाकर फिर सोचूँगा, बोला नहीं, आप एक काम कीजेगा, आप करवड भी लेंगे ना तो हमको पूछ लीजेगा, पेशिंट बोलता है, नहीं सर, मैं तो घर जाओंगा, बोला आप रुकिये, आपक जाने की कोसिस करूँ और जाने दूँ, अचा आंसर क्या होगा, वाइप क्या बोलेगी, जिन्दे की बड़ इन्होंने मेरे लिए कि आज मेरे को चांस मिला, आज तो मैं ऑपरेशन, वाइप बोलती है, कोई चीज का भी कोई भी कंजूसी हमें नहीं करना, इनको तो बंच जाए, खाने पिने में क्या क्या चेंज लाना चाहिए, अचा काडियोलोजिस मान जाएंगे इनसे बातस में, वो बोलेंगे, you are wasting my time, he is dying and you are talking all this rubbish, अचा तब तक और जितने परिवार वाले बोले, नहीं नहीं ऑपरेशन होना ही चाहिए, मेरे एक पेशेंट ते बोले, तो नहीं कराऊगा मोझे घर जाना है, वो बोले नहीं आप घर भी नहीं पहुंचेंगे, मैं बोला मैं लिख के देता हूँ, मैं पहुंच जाऊँगा, फिर मैंने लिख के भी दे दिया, फिर भी हो जाने नहीं दिया, फिर मैंने लास्ट बोला, मैंने बोला, देखो मैं एक है इन्होंने बोला कोई प्राप्लम नहीं है अब खिर से बुदा या नोने बोला ये इतने पैसे आप इतने दिन आपको समझा रहे हैं अपरेशन कम रोख सकता है। इस इस नहीं बोलूगा, शारे जगे एक जैकली यह हो रहा है। इसका छोटा मोटा रूप यह होस्पिटल का सिस्टेम है। पर एक बात मैं जानता हूँ, छोइस देना चाहिए पेशेंट को तो देखो, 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 जाते हो, तो अगर अपने आपको बदलोगे तो अपरेशन कर लेते हैं, पर उसके बाद भी, उनको यही करना पढ़ेगा, लाइफ़स्टाइल चेंज तो पेशेंट को फिर भी करना पढ़ेगा। मैं जानता हूँ, हाट के पेशिंट को मैं तीन चीज देखते दिखाऊं, एक तो दवाईया है, एक बाइपास और एक अंजयोप्लास्टी, यह दवाईया मैं आपको एक पर समझाना चाहता हूँ, दवाईया क्या काम करती है, और अनधर 10 मिनिस आइल ते, देखें यह क्या हुआ, ट्यूब चौड़ी हो गई, ब्लॉकेज महीं की रह गई, ट्यूब चौड़ी हो गई, ट्यूब थोड़ा फैल गया, फैल के क्या हो गया, ब्लड सप्लाई बढ़ गई, पेशिंट बोलता है, मुझे अब कोई दिक्कत नहीं है, पर यह दवाई का असर रहेग असरोडील, मौनोटरेट, नाइट्रोफीक्स, अंजसेड, इम्डूर, अंजी-COR, वैसोटरेट, मौनोसवीटरेट, नाइट्रोपंटें, वैसोप्रीन, मौनोस्प्रीन, इस तरह की दवाईयां हम हार्ट के पेशिंट को दे देते हैं, एनीवे, दवाईयां बहुत सरे मिलती है एक होता है हार्ट की ऑक्सिजन की जरुवत को कम कर देता है इसको बुलते है बीटा ब्लॉकर, कैल्सियम चैनल ब्लॉकर, फिर एस इनिवीटर, ऐसे करके बहुत सारी गोलिया हम लोग हार्ट के पेशिंट को दे सकते हैं, I am not going to go into that detail, कुछ बलड पतला करने का दवा नहीं होता है, तो इसके लिए मैं चाहता हूँ, वो लाइफस्टाइल चेंज करें, अपनी ब्लॉकर को कम करें, कि इनको देने की जरुवत पड़े ही नहीं, अच्छे ये गोलिया इतनी खाए कि इसके साइड एफेक्स होती है, क्या? अगर साइड एफेक्स होती है, कॉंस करना बहुत जरूरी है, इसके बाद चलते हैं, कि एंजियोग्राफी क्या चीज है, हॉस्पिटल में जाते हैं, एंजियोग्राफी करते हैं, और ये एंजियोग्राफी मुझे पसंद क्यों नहीं है, मैं आपको बताना चाहता हूँ, इस वोट इस प्रॉब्लम इजियोग वो अंदर स्क्रैच करेगा ही करेगा, पूरे बॉड़ी को स्क्रैच करते हैं, और लिखवा लेते हैं, कि अगर हाट इटाइक हो गया, तो मेरी कोई जम्मेवारी नहीं है, और ये पूरे बॉड़ी को ये पंक्चर भी कर सकता है, मैंने ऐसे ऐसे पेशियोग्राफी के पक करेगा ही करता है, पूरे लिखवा ही जे सो खाता है, पेशले 20 साल में जो लोग करते हैं, ये बार बार इसकोạnh है क्वाट आबक निहीं ड़ी है, बार इसको सब्सक्स बताया गया है, पहले आई थी ballooning, balloon angioplasty उसके बाद बहुत सरे तरह के angioplasty आई, ordinary stent आई, फिर gold stent आई, फिर rota blader आया, radioactive stent आई laser angioplasty आई, आज कल चल रहा drug-coated stent, पर यह सारे के सारे fail हुए है, क्यों fail हुए एक बढ़ समझाना चाहता हूँ, देखें यह बिलूनिंग क्या चीज़ है। या याद है आपको एंजियोग्राफी के पकर तार अंदर घुसा आई थी। वो कहां तक गई थी। हाट तक यहां तक तार आई थी। इस तार के ओपर यह बिलून रोता है। इस तार को थोड़ा सा धका मालते हैं। कभी-कभी करडियोलोजी इस तार को अंदर रखके भार आजाते हैं। आके बोलते हैं देखो तार अंदर है बोलो तबी खोल दूँ। आप बोलते हैं। चलो खोल दो कितने लगेंगे, दो लाख लगेंगे, दो लाख दे दिया। अब यह तार को यह लोग धका देते हैं फोड़ा और। तो तार क सवाइगे तो बैलून क्या होगा फुल जाएगी फुल टहीं ब्लॉकेज खाएगी साइड में दब जाएगा उपरकम प्रेस्ट हो जाएगे नीचे कंपर को जाएगी अच्यकिए बैलून को जब इसी को थोड़ा आगे किया, बैलून डाल, पानी निकाल लिया, और ब्लॉकेज बापस, अच्छा ब्लॉकेज बापस आजाएगी नहीं आजाएगी इसके बार, क्या लगता आपको, अच्छा ब्लॉकेज बापस, थोड़े साल बाद, यही काडियो लॉकेज बापस, नहीं है, पहले क्लेम किया था, बैलॉनिंग एक बार कराओगे, जिंदेगी बर चलेगे, फिर मान गए, काम की, नहीं है, फिर क्या हो गया, फिर वो बोले, इसमें स्टेंट लगाना होगा, इस टेंट, बैलूकेज, दिख रहाँ, एक बाद, इसके अंदर एक बैलून डाल दिया, आपको दिख रहाँ, बलाक कलर का बैलून, बैलून में पानी डाला तो ब्लॉकेज खाहँ चलेगी, साइड में आ गई, जब बैलून निकाल लेंगे तो ब्लॉकेज बापस आएग थी थी इसका मतलब पहले वाला जो क्लेम था वो गलत था कि बैलूनिंग करा लो ठीक रहा इसके बाद यह जो स्टेंट लगी स्टेंट का एक मेजर प्रॉब्लम है कि इसके अंदर से ब्लट जाएगी और फॉरें बॉड़ी के अंदर ब्लॉक बहुत जल्दी होती है यह देखा गया स्टेंट में छे मेना एक साल में सारे ब्लॉक आजाती वापस और यह जब बापस आने लगी तब इन्होंने थोड़े दिन तक तो बोला नहीं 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 आती है नहीं आती है तो drug की coating चल जाए, आपने देखा है, चांदी के गहने में सोने की coating चड़ाते हैं, तो वो spring के उपर coating चड़ा देते हैं, और वो coating चड़ा के लगा दिया, पर इसके बाद भी ये foreign body ही रही, इसमें वही का वही result आया है, अभी latest है कि 66% people within one year will come back with a re-blockage, इसके बाद है bypass surgery, एक बहुत बड़ी surgery होती है, देखे bypass surgery मैं इसलिए नहीं चाहता हूँ, एक बहुत बड़ा surgery है, एक पूरे chest को काटो, और इसको काट के इसको चाकू से नहीं कटेगा, इसमें आड़ी से कटेगी, आड़ी समझते हैं, आपने marvel fitting के वकट एक देखा है, गोल चका लेके घुनते ऐसा एक लगा के पूरे खुलेगी, इसको अंदर से जैक करके इसे कोलेगा, अंदर में हाट को रोक के उसमें operation होगी, और हाट को रोकेंगे तो एक machine से पूरे body को blood जाएगा, इसको बलता है heart lung machine हो, उसमें कुछ blood डाल के उससे चलाना होगा, and during this time the operation has to take place, but this operation is very complicated, लग ठीक है, नहीं तो कुछ ना कुछ complications रहती है, बहुत सारे लोगों की जान भी जाती है, पर operation के बाद क्या होगा, यह देखिए operation के बाद क्या होगा, यह ट्यूब जो ब्लॉकेज है वो यह ही रहे गई, उसके जगे नही ट्यूब लग गई, तो क्या हो गया, bypass हो गया, पर यह नहीं ट्यूब में फिर कभी ब्लॉकेज आएगा कि नहीं, आपको क्या लगता है, यह नहीं ट्यूब में फिर से ब्लॉकेज आती है, अच्छा आप तो 40 साल बाद ही आएगी ना, पिछले बार कितने साल लगी थी, आपको याद है, देखिए एक वाई का जवाब सोच यह तो कितने साल हो गई, 40% पर यह, और बाइपास के बाद अगर 5 साल में री ब्लॉकेज आती है तो, 20% पर यह, जो ट्यूब ओरीजिनली 2% की ब्लॉकेज कर रही थी, वो अब ऑपरेशन के बार, उसकी स्पीड क्यों बढ़ गया, क्योंकि अब ओरीजिनल नहीं रहा, हम हमारे प्राइम मिनिस्टर ने भी दो दो बाइपास कराई है, अंजो प्लास्टी पांच स्टेंट लगाई है, पर मैं जानता हूं उसके बाद भी तो फिर से कराना पड़ा, एक बार कर लिया, दुसरे बार करा, कब तक करा सकता आदमी, और मैं जानता हूं बाडी में एक कराना, उनके लिए तो चलो बहुत बड़ा टीम लगेगा, हर आदमी के लिए इतनी बड़ी टीम नहीं भी लग सकती है, और इतना बड़ा उपरेशन नहीं भी कर सकते हैं ठीक से, पर मैं जानता हूं अगर उपरेशन भी नहीं हमारी काम बन जाए, अगर हम इस पिक्चर को आपने लगाए, कितना एकुरेसी है इसका मतलब, मैं पो समझाता हूं, यह एक ड्रम में पानी भरना चाहता हूं, और इसमें 15 च्छेद क अब बन जान करने से ड्रम नहीं हुँए या दे इस 15 कारन है, अभी इसमें से कितने को कंट्रोल करूं कि इसमें भर कोलेस्टरोल कंट्रोल है, ट्राइगलिसाइड जादा है, शुगर कंट्रोल है, बीपी जादा है, मैं बुल ऐसे नहीं चलेगा, सारे होल बंच चाहिए मुझे, मैं थोड़ा थोड़ा करूं तो कैसे चलेगा, मैं बुल थोड़ा थोड़ा से निकाब नहीं चलेगा, बुल मैं बीपी कम किया हूँ और पूरा कम नहीं कर रहा हूँ 120 नहीं लड़ा हूँ, 140 ही रखा हूँ मैं बुला नहीं चलेगा मुझे सारे फैक्टर्स एक साथ कंट्रोल चलिए हाँ, इसके लिए शुगर, बीपी, कोलेस्टरोल, ट्राइगलिसाइड आपसे कम नहीं हो रहा हूँ मैं दवाई दे के कम कर देता हूँ पर स्मोकिंग आपको पुरही बंद करना होगा खाने में तेल आपको बंद करना होगा एक्सराइज आपको करना पड़ेगा, ओवरवेट कम करना होगा खाना पीना में फाइबर ज़्यादा डालना होगा अच्छे ये सब संभव है क्या लोगों के लिए ये इस क्या प्रॉबलम है ये तो सिंपल सी बात है, इसको क्यों नहीं कर सकते क्यों नहीं सिग्रेट बंग कर सकते है, क्यों नहीं मीट बंग कर सकते है क्यों नहीं तेल धी, छोड़कि आप अलग तरीके से खाना बना सकते है तो all these if you do, there is no problem nevertheless, मैं जानता हूँ एक और छोटा साथ चीज आपको बताना चाहता हूँ अभी एक और नहीं जो technology आगई है, आदमी को मैं सोचता था, बीना काटे कुछ हो सके यह हमारी cooking की class है this is a cooking class, मैं heart के patients को training देता हूँ, this is my dietitian teaching cooking, zero oil cooking to the patient's wives मैं heart के patients को yoga सिखाता हूँ मैं बोलता हम कैसे भी करो, yoga करो आप yoga करने की बहुत ज़रूर यह उसके साथ उनको क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, कितनी समान उठानी चाहिए, गाड़ी चलानी चाहिए scooter चलाना चाहिए, office जाओ तो क्या precaution लो, दादर चड़ो तो क्या precaution लो, आगे कौन थी yoga करो कब तक करो कौन से मेडिसीन लो कब तक लो and for this हाँ मैं एक मैगजीन भी निकालता हूँ इसका नाम है साउल टाइम्स ये मैगजीन में हर महीने निकालता हूँ दिल्ली से निकलती है हिंदी और इंग्लीश में अच्छा आपको एक फॉर्म दिया गया है कि ऐसा देखे तो ये फॉर्म में अगर आप अपने नाम एड्रेस भर के देंगे तो आपको ये मैगजीन आगे आपको मिलता रहेगा हर महीने हिंदी में इंग्लीश में दोनों में मैगजीन है और इसके साथ एक छोटा सा और कुश्चिन यह रखा है कि यहाँ पर अगर हम लोग ऐसा कोई कैम करवाएं तो इक दिन का या दो दिन का ऐसा एक कैम अगर हम करवाएं तो कोई इंट्रेस्टेड हो तो फ्लीज फिल इट अप मेरे को लोग बोलते हैं डॉक्र साथ इतनी सारी बाते हैं अगर कैसे याद रखूँगा मैंने बहुत मोटी मोटी किताब लिखे आदमी बोलता है सर छोटा सा कुछ दीजे ना कॉपी तो मैंने एक ऐसी किताब बनाई है जिसका नाम है पॉकेट गाइड एक 30 रुपीज के किताब है कोई दो घंटा बैट के पढ़ ले तो जितनी बाते मैंने बताई है सब इसमें लिख के रखा है So this book I have brought over here मेरे खाल से बाकी books तो मैं नहीं ला सकता हूँ क्योंकि हंड़ेड सो बुक्स आदे है तो मैं ये बुक लाया हूँ कोई को लगता है कि मैं पढ़ना चाहता हूँ और कोई को पढ़ाना चाहता हूँ Heart की patient को ज़रूर पढ़ाईए 30 रुपीज की gift होती है You can give it to anybody and they will learn things from the book तो ये बहुत जरूरी है मैं जानता हूँ मैं ये magazine पिछले 10 साल से run करता हूँ and it is gone all over the world मैं एक नहीं टेक्निक आपको इसी बहुत बताना चाहता हूँ there is a new machine which has come which can open the co-laterals देखें co-laterals का क्या मतलब है ये blockage है bypass surgery में क्या करते हैं नहीं tube लगा देते है इसमें क्या करते हैं जो heart की ये branch है और ये branch है इनको जोड़ देते हैं and there are so many small tubes जो इसको जूड़ जाए तो blood यहां से यहां से आने लगे ये जो छोटे छोटे ट्यूब है ये मैंने बोला था sportsman चालू करके रखते है और sportsman चालू कर दिया तो क्या हो गया उसके पास दो supply हो गई एक तो ये original है और एक side वाली भी है इसको बनतें co-lateral बैंक में आपने लोन लेते वे देखा है कभी co-laterals बोलते है co-lateral मतलब क्या कि ये फेल हो जाए तो दूसरा कोई होना चाहिए तो ये co-laterals भगवान ने हमें देखे रखा है original तो धा ही था एक co-lateral भी देखे रखा कभी ये fail हो जाए तो ये चालू करना अच्छा ये अगर चालू हो जाए बीना operation के तो इससे अच्छा कुछ नहीं हो सकता and this is a new machine, new technology which has come देखे हमारे medical science की technology बीना काटे वाली technology है ये देखे ये tubes हैं जिसमें कोई collaterals चालू नहीं है और ये है tubes के सारे collaterals चालू हो गए आपको समझा रहा है difference दोनों के अंदर ये जो छोटे-छोटे collaterals है ये हमारे सब के पास है और एक machine से इसको या तो sports करके चालू कर सकते या तो एक machine से चालू कर सकते ये machine क्या करती है सोचिए ये jackets लगा दिया हमने कफ में थाई में बटक्स में और सारे को एक सार्थ squeeze कर दो तो क्या होगा इसकी blood कहां जाएगी body में ही रहेगी पर कहां जाएगी ये heart के तरफ जाके heart के tubes को धका देके pressure देके इसको खोलेगी ये pressure एक एक घंटे तक एक एक में इसको heart के संग synchronize करके दिया जाता है synchronize मतलब heart जब pump करे तो machine pump नहीं करता है जब heart pump करके relax करने लगे जब पूरे blood बापस आती है तो वो squeeze करके सारे blood को इससाथ बेजा जाता है and this goes on, ECG feed होती है computer को and this machine we have seen now without bypass surgery आदमी बोलता है, मुझे immediate result चाहिए तो without bypass this can work very well तो इसको हम लोग बोलते है natural bypass, natural bypass समझ नहीं भगवान ने already natural bypass हमें दे के रखी है, sportsman चालू करके रखा है, तो आप heart के patient ओ, आप चालू करो, आप पस four lateral आ गई तो original नहीं भी होगा, तो भी काम चल जाएगी और एक, मैं जैसे ही हाँ, एक और treatment आई है जिसको मुझे बायो chemical cleaning ये अभी बहुत अच्छी result आ सकती है कुछ chemical अंदर डाल के blood में उसको अंदर से गला लिया जाए जैसे kitchen में आपके सुना, नाली जाम हो जाए क्या खरते हैं लोग, कुछ chemical डालते हो अंदर से, तो ये chemical की भी treatment आचकल चल रही है बट अभी भी इसका results हर आदमी में same नहीं आता है, बट results are still there, बहुत सरे ऐसे patient हैं जो 30-40% तक blockage इससे कम हो सकती है, never delay, मैं समझता हूँ, मैंने बहुत सारा lecture आपको दे दिया है, कोई ने मेरे को बोला था एक बार कि डॉक्टर साब, कभी भी किसी को आदे घंटे से ज्यादा lecture मत दिया कीजिए, मैंने बोला क्यों, बोला आपने school उसके बाद दिमाग काम नहीं करता है मैंने बोला क्यों ऐसा बोल रहे हैं, बोलते हैं, आपने school college में देखा है, कभी भी periods 40 minutes से जादा नहीं रखते हैं, उसमें 5 minutes आने जाने का wastage गिन लो, आदे घंटे ही चलेगा दिमाग, मैं बोला पर मैंने देखा है, आप TV देखते हो, तो और अज़र अगा अपको लेक्चर अच्छा लगा है, तो उनके लिए फिर से एक बार anyway, मैं जानता हूँ, मैंने लेक्चर तो खतम किया है और मैं चाहता हूँ, कि आपके पास अभी भी कोई questions जरूर होगी मैं कैम भी करता हूँ, और मेरी चोटी वाली किताब भी पढ़ियेगा, अगर आपके पास कोई questions हो, questions के लिए माइक है मारे पास so if you have questions, I would want you to ask the questions and I would like to answer the questions you don't cover the effect of alcohol yes, very important thing, alcohol मैं आपको बता दूँ, alcohol हाट के लिए कभी अच्छी नहीं है we don't recommend alcohol for the heart patient, क्यों? alcohol में glycerol होती है, और glycerol से triglyceride का रिस्ता होता है, triglyceride, glycerol होता है उसमें भी तो alcohol में aldehyde group है और glycerol में aldehyde group है और ये दोनों इस दुसरे से exchange हो जाती है जब भी कोई alcohol ले, तो उसका triglyceride 40-50 तर बढ़ जाती है तो alcohol कभी हाट के लिए अच्छा है ही नहीं पर alcohol से एक अच्छा ही होती है हाट में, तो है HDL बढ़ जाती है तो हाट के पेशिंट्स का चाहते हैं मालू मैं बोले HDL की बात करो ट्राइगलेजर की बात ना करो अड़े मैं कैसे बात ना दुरूँ एक चीज अच्छा एक खराब है नहीं तो में दोनों को भी बात करूंगा ना अच्छा alcohol में एक ही खराबी है और भी खराबी है मैं आपको बिनाता हूँ alcohol की खराबी एक तो alcohol से stomach खराब हो जाता है gastritis हो जाता है liver खराब होता है इसको बुलते cirrhosis of the liver सुना अपने ना अच्छा, alcohol से nervous system खराब होती है आपने सुना है alcohol पीके, accident करके लोगों को मार डाला लोगों ने सुना है सार तो alcohol से पैसे भी खराब होते है अच्छा, alcohol से एडिक्शन होता है इडिक्शन मतलब क्या है जिसको एलकोहल पीने की आज़त पढ़ जाए वो मार फीट करके पी अलकोहल पीएगा हर दीन पीएगा एक आदमी मेरे को बुला सर, सब कोई नहीं होता है मैं बुला जो जो हो चुका है उसको जाके पुछो कि आप जब सुरू किये थे तब हर दीन पीते थे क्या बोलते हैं नहीं पहन तो पहले एक ही बार पीता था जिन्दगी में एक बार पिया पहले बार फिर महीने में एक बार पिया, फिर हफते में एक बार पिया, फिर हफते में तीन बार पिया, फिर धीरे अब हर दिन पीने कादत हो गया है, तो कौन गैरंटी दे सकता है आप उसी एडिक्शन में नहीं जाओ, अलकॉल में परिवार को बड़ा तेंशन रहता है, वाइफ सबस ज्यादा दुखी होती है, अच्छे तो अच्छा चीज़ सीखते हैं आपसे, बच्चे भी बहुत दुखी होते हैं कि पापा को सिग्रेट पीने देते, दो ही होता है, बच्चा दो ही काम करता है, या तो पापा के तरह पीना चालू करता है, या तो पापा को जिंदे की नफरत करता है, क्योंकि उसको अलकॉल या तो पसंद हो जाएगा, तो पीना चालू करतेगा, वो भी बिगड़ेगा अच्छा मेरे को कभी कभी लोग बोलते हैं, सर पर मैंने देखा है, काडियोलोजिस्ट बोलते हैं, थोड़ा बहुत पिया करो मैंने बुला अच्छे काम करना उस काडियोलोजिस्ट को जाके पुछना, कि सर या ऐच्छी चीज है क्या, बुला हऊँ, अच्छी चीज है तब n हमको बता रहा है, मैं बुला उसको पुछना कि अपने बेटे को और अपनी बीबी को पिलाना चालू किया क्या हर दिन, बोल पिलाओंगा तब तो मैं मान जाओं कोई काडियोलोजी स्तेयार नहीं है पर पेशेंट के लिए गोज देना समझते हैं गोज देना ब्राइब करना समझते हैं ब्राइब होने से बहुत काम हो जाता है तो पेशेंट को ब्राइब देगे रखते हैं कि पेशेंट बोलेगा डॉक्टर मेरा बहुत बढ़ी आ है सारा चीज अलाओ कर देता है बट वेरी बैड अलकॉल इस नेवर गूट फॉर दा हार्ट या एनी मोर क्वेश्टिन गार्लिक गार्लिक मैंने कुष्चिन यहां पर लिखके रखा है गार्लिक गार्लिक हाट के लिए अच्छा है गार्लिक हाट के लिए अच्छा है पर नेसेसरी नहीं है जो नहीं खाता है उसको इखाना होगा ऐसे हजारों फूड है जो हाट के लिए अच्छा है so you can take any of this food पर एक आदमी मेरे को बोला सिर्फ गार्लिक खूंगा मेरा ब्लोकिश ठीक होगा के नहीं मैं बोला नहीं जितने खराब बाले आईटे में सब बंद करने होगे जितने अच्छी वाली सब चालू करनी होगी तो ऐसा नहीं कि गार्लिक is a panacea पर गार्लिक is definitely good कोलेस्टोल को कम करता है या, yes ma'am CT angiography बंबई में बहुत सारे जगे मेरे खाल से कम से कम 20 मशीने लग गई है हम जहां करवाते हैं वो चित्रा करके हैं दादर में तो ये CT angiography का लिए आपको अगर अगर अड्रेस चाहिए हमारी क्लिक का अड्रेस आपके पास है औरडी यू थाल रख एप लिए लिए फिट्राइप की जाड़ी okay so what is good cholesterol and what if you have the range of good cholesterol is higher than the normal range so how does it affect the heart see good cholesterol is good cholesterol को good क्यों बोला जाता है it goes to the blockade picks up the cholesterol and takes it out so good cholesterol if you can increase it is wonderful we want more than 40 तो इसके लिए बजार में नहीं मिलता है अब हमको यह नहीं बोलते हैं, सार दो किलो मेरे लिए बंगवा दीजे गुड़ कोलेस्टोल आपकी बाड़ी बनाएगी अगर आप खाना पीना ठीक रखेंगे अब किलोड도 है, सार झाल आपकी होंग। झाल कोलेस्टोल आपकी है अच्या बिरलाप है इसुच्छना के लिएग I'm very much aware of what is going on And